अस्सलामुअलैकुम। इस दुआ के साथ कि आप सब बखैरियत हों, अल्लाह की ख़ास रहमतें, बरकतें और अनायतें आप सब पर मेहरबान हों। मेरी दिली दुआएं और नेक तमन्नाएँ आप सब सुनने वालों के साथ हैं। शॉपिंग समर सीज़न इस वक्त अख्ताम पज़ीर है और एंड ऑफ समर सीज़न की सेल बहुत ज़्यादा हर स्टोर पर ही है। ये कुछ एक शूज़ मैंने न्यू लुक से मंगवाए, बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में थे। न्यू लुक से पहली दफ़ा ही मैंने शूज़ मंगवाए हैं। ये वाले जो सैंडल हैं येलो और ये जो ग्रीन वाले हैं ये सही साइज़ के आगे, और जो ये ट्रेनर हैं ब्लू और पिंक ये भी मैंने उसी साइज़ के मंगवाए, लेकिन ये थोड़े बड़े साइज़ के आगे हैं। तो ये है कि ये मैंने होम डिलीवर करवाए थे, लेकिन ये स्टोर पर भी वापस हो सकते हैं, तो मैंने स्टोर पर रिटर्न करवा कर। हम बोर होते हैं तो बोर बोरियत में कोई भी काम नहीं करते, लेकिन माशाल्लाह आजकल के बच्चे हैं बोरियत में नई नई इन्वेंशन करते हैं। ईमान बोर बोर हो रही है गर्मियों की छुट्टियों में ना, तो उसने ये क्रोशिया करना शुरू कर दिया और मजाक मजाक में इसने काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो हैं इससे बनाई हैं। ये इसने मोबाइल कवर मंगवा के, मोबाइल बैग एक्चुअली बना के दिया है। आ, फजर को छोटे छोटे से हार्ट और स्टार जो हैं इस तरह के बनाए हैं, और ये सारा दिन लगी रहती है माशाल्लाह इस तरह की चीज़ें बनाने के लिए। और ये देखें माशाल्लाह इसने बुक कवर बनाया है अपने लिए, और क्योंकि ये माशाल्लाह बुक काफ़ी ज़्यादा पढ़ती है तो ये इसने ना बुक के साइज़ का बनाया है। I think इसको दो से तीन दिन लगे हैं और ये इसने बनाया है। और चूँकि ये काम कभी इसने किया नहीं है और फ़र्स्ट टाइम ये चीज़ें बनाई हैं, तो ये रिज़ल्ट तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। मुझे कढ़ाई करने का शौक़ है, जो एम्ब्रॉयडरी होती है ना कपड़ों पर करते हैं आप, जैसे सिंधी कढ़ाई है या मोती टाँका है, इस तरह की जितनी भी कढ़ाइयाँ पाकिस्तान में होती थी वो मैं किया करती थी जब मैं पाकिस्तान में थी। अभी भी मुझे आती हैं, लेकिन ईमान को इस तरह क्रोशिए का शौक़ है तो इस तरह से उसने बहुत ही प्यारा ये बनाया। स्ट्रॉबेरीज़ जो हैं इनको इस तरह अच्छे से पानी से धोकर तो मैं पानी में डिप करके रख देती हूँ, क्योंकि इसमें काफ़ी छोटे छोटे इंसेक्ट से होते हैं, तो वो अच्छे से धोना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि कुछ एक रील ऐसी देखी है इंस्टा पर ना, तो वो काफ़ी वहम सा हो जाता है। और मुझे स्ट्रॉबेरीज़ वैसे भी इतनी पसंद नहीं है।
और यहाँ साथ दूसरी तरफ मैंने आलू कीमा बनाया है और यहाँ पर मैं धनिए और हरी मिर्चों की चटनी जो है वो बना रही हूँ। स्ट्रॉबेरीज जो हैं उसको एज I said के धोकर पानी में भिगो कर रख दिया है और अभी एक एक स्ट्रॉबेरी निकाल लेनी है। वैसे भी छान सकते हैं लेकिन काफ़ी ज़्यादा इसके जो है ना बिट्स से जो हैं वो पानी में आपको यहाँ पर नज़र भी आएंगे। तो इसको जब खाएँ अच्छे से धोकर पानी में डिप करके रख दें और अच्छे से साफ़ करके इसको खाना चाहिए। धोना लाजमी चाहिए क्योंकि जैसे फल होता है ना, छिलका उतार लेते हैं तो उसका छिलका नहीं उतारा जाता, तो वैसे ही इसको खाना है। और आ, ये दुआ के काम देख लें, ये ना इस तरह से स्ट्रॉ से स्ट्रॉ से ना इसकी स्ट्रेन उतार रही है, तो मिडल से जो इसका हार्ड सा पीस है वो सारा ही निकल जाता है। ये इस तरह के काम करने में काफ़ी तेज़ है माशाल्लाह। ये मेरी लंच प्लेट है जो कि मैं खा रही हूँ। सैलड भी जो है इसमें पत्ते होते हैं, इनको भी मैं बहुत अच्छे से धोती हूँ, बार बार इसको मैं पानी में सोख करके रखती हूँ, अच्छे से एक एक पत्ता जो है ना वो मैं धोती हूँ सैलड का। अब पता नहीं क्यों है, खाम खाई वहम सा हो जाता है। छुट्टियां जो हैं I think चंद हफ्तों की ही रह गई हैं, तो अभी बारी है बच्चों का यूनिफॉर्म ख़रीदने की। लास्ट ईयर मैंने ऑनलाइन ही मंगवा लिए थे, लेकिन अभी मैं स्टोर पर जाकर ख़ुद ही ख़रीद रही हूँ। और माशाल्लाह चार बच्चों के यूनिफॉर्म चाहिए और सारी एक ही जगह से नहीं मिलते हैं, तो दो तीन स्टोर से जो हैं वो ख़रीदे हैं। और ये हॉबी क्राफ्ट पर गई हूँ और ये एक केक बोर्ड थ्री फिफ्टी का है। मैं कहती इतना महंगा जितना केक भी इन्होंने नाल देना। हॉबी क्राफ्ट जो है वो मजाक मजाक में काफ़ी ओवर प्राइस हो गया हुआ है, क्योंकि यहाँ पर प्रोफेशनल बेकिंग की आपको प्रोडक्ट मिल जाती हैं। और ये जार देखें, ये छोटे छोटे जार जो हैं काफ़ी महंगे हैं। ईमान को यान चाहिए थी तो वो फिर यहाँ पाउंड शॉप से ली, क्योंकि यहाँ पर भी काफ़ी होती हैं, क्योंकि उसने क्रोशिया ही बनाना है ना, तो यहाँ से फिर उसने यान वगैरह ख़रीदी। That is a shop where you can lose your mind.
ਬੱਚੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਰੌਲਾ ਪਾਣ ਪਰਵਾਹਾਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਉਹ ਤੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਪੁੱਛੇ ਵਾਸਤੇ ਚਲੋ ਓਵਰਲੇ ਸਾਈਡ ਕੋ ਬਟ ਕਿੱਧਰ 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 ਲਾਈਕ
Titanic ਲੈ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ।
ਮੈਨੂੰ ਦੁਆ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਕੁਛ
नहीं।
आज की जो जनरेशन है इसको अभी तक टाइटैनिक का नहीं पता चला था, लेकिन जो ये सबमरीन डूबी है उसने बच्चे बच्चे को टाइटैनिक जो है वो याद करवा दिया है। और दुआ तो कहीं देखती है वही दौड़ लगा देती है कि टाइटैनिक। ईमान को चाहिए थी अपनी आ, क्रीम चाहिए थी, क्योंकि ईमान ला रोशे पोसे, यही नाम है ना ईमान, हाँ। मैं कुछ गलत ना कह दूँ। हाँ, ईमान इसी में की जो है प्रोडक्ट यूज़ करती है और यकीन जानिए ये एक्नी को न्यू ब्रेकआउट ब्रेकआउट जो है उसको कंट्रोल करती है। और मैं गार्नियर का जो है आ, सीरम यूज़ करती हूँ अपने फेस के लिए, लेकिन अभी काफ़ी टाइम हो गया है, ना बूट्स पर है ना ही सुपर ड्रग पर है, तो मैंने कहा चलो कोई और, ये वाला जो है अभी मैं लेकर आई हूँ। मजाल है ये बूट्स जाए और बगैर किसी लिप ग्लॉस के या लिपस्टिक के वापस आ जाए। इसको मना करते रहो, इसने फिर भी कोई ना कोई लिप ग्लॉस या लिपस्टिक जो है वो लाजमी ख़रीदनी है। बूट्स पर और सुपर ड्रग पर जो है स्किन के प्रोडक्ट पर ऑफ़र जो है वो बहुत ज़्यादा होती हैं, स्पेशली अगर आपके पास एडवांटेज कार्ड है तो। हम सब की ग्लासगो फोर्ट शॉपिंग करने गए थे, लेकिन ये था कि कैसर I think उन्होंने फुट लॉकर जाना था, वो वहाँ चले गए, मैं और ईमान जो है बूट्स आ गए। तो इस तरह भी हम कर लेते हैं, जब सब लोग गए हों तो किसी ने कैसर ने कोई और शॉपिंग करनी है तो वो बच्चों के साथ किसी और स्टोर चले जाते हैं, मैं और ईमान किसी और स्टोर में आ जाते हैं।
मैं दुआ में कहता दुआ किधर वो ब्रेसलेट्स किधर पता नहीं किधर वो ब्रेसलेट।
सेल्फ स्कैन की ना तो वो क्रीम के ऊपर सेफ्टी टैग लगा होता था, तो वो फिर लेडी आई उसने उसको चेक किया, तो वैसे तो टिल पर वो कर लेते हैं, लेकिन सेल्फ स्कैन करे तो I think वहाँ पर ये ऑप्शन नहीं था। आज मैंने कोयट बनाई थी, वो जो तोरी होती है वो जिसको ईमान तोरे बोलती है, और साथ मैंने आलू बैंगन की सब्ज़ी बनाई, क्योंकि गर्मी का मौसम है तो इस तरह की सब्ज़ियाँ दोपहर के वक्त ज़्यादा अच्छी लगती हैं। I think बराए नाम ही गर्मी रह गई है, आ, बेमौसमी ही धूप सी लगती है, तो बारिश के साथ धूप मिक्स हो जाती है तो पता ही नहीं चलता। तो अभी मैं यहाँ पर Biscof milk cake बना रही हूँ। आ, ये सिंपल स्पंज केक है, इसकी रेसिपी मैंने पहले भी शेयर की है। चार अंडे लिए हैं, थ्री फोर कप इसमें चीनी का डाला है। चार अंडे हैं तो चार मिनट ही इसको मिक्स करना है। एक टेबलस्पून इसमें vanilla extract और एक cup cooking oil, one and half cup इसमें प्लेन फ्लावर और वन टेबलस्पून इसमें आप baking powder डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। ओवन को वन हंड्रेड एटी डिग्री पर प्री हीट होने के लिए ऑन कर दिया है और ये मैं ट्रे में बेक करूँगी।
और इसको मैंने आधे घंटे का टाइमर लगाया था, लेकिन पच्चीस मिनट के बाद केक जो है वो तैयार हो गया था। मैं केक के लिए Biscof milk यानी कुकी बटर मिल्क तैयार कर रही हूँ। Two fifty M L condense milk, two fifty M L इसमें मैंने डाला है एवेपोरेट मिल्क और हंड्रेड एम एल इसमें जो रेगुलर मिल्क है वो डालना है और टू हंड्रेड ग्राम इसमें Biscof यानी कुकी बटर जो है वो डाल देना है, या आपकी अपनी मर्ज़ी है, बहुत ज़्यादा भी मत डाल दें क्योंकि इसमें कंडेंस मिल्क भी है, केक भी मीठा है, तो बहुत ज़्यादा डाल देंगे तो ये ओवर स्वीट हो जाएगा। और इसको अच्छे से मिक्स करना है क्योंकि कुकी बटर जो है थोड़ी थिक कंसिस्टेंसी का है, तो विस्कर से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो ये मिक्स हो जाएगा। और इसको वैसे ही थोड़ा सा खा कर देखा है तो इस टू स्वीट और टू यमी। केक को साइडों से स्क्रेप कर लेंगे और इसका जो बटर पेपर बिछाया है वो निकाल देंगे। और केक आपको देखकर ही पता चल सकता है कि ये कितना सॉफ्ट केक बना है। और केक को अच्छे से फोर्क से पोक कर लेना है और जो मिल्क है उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है कि बटर जो है, कुकी बटर जो है वो इसमें बॉटम में स्टिक ना हो। और इसके ऊपर केक के ऊपर जो हमने ये मिल्क तैयार किया है वो डालकर इसको अच्छे से हाँ, हर तरफ फैला देना है। और आप देखेंगे केक फ़ौरन ही इसको सोक कर लेगा क्योंकि केक बेक तो हुआ है, सॉफ्ट है, लेकिन इस तरह का नहीं है। जो इसके ऊपर लिक्विड डाला है वो फ़ौरन से अपने अंदर जज़ब कर लेगा। और फिर इसको कवर करके ओवरनाइट फ्रिज में रखना है ताकि ये अच्छे से ठंडा हो और सॉफ्ट हो जाए। और ये देखें, देखते ही देखते केक जो है वो लिक्विड को जज़ब कर लेगा और कुछ बॉटम पर बैठ जाएगा। और इसको फ्रिज में रख देना है ताकि ये अच्छे से केक जो है सॉफ्ट हो। और बेहतर है इसको ओवरनाइट फ्रिज में रखें, वैसे तीन चार घंटों में भी ये केक जो है अच्छे से रेडी हो जाएगा। ये यहाँ तक तैयार है, आप चाहें तो इसको इसी तरह खा सकते हैं। फ्रिज में थोड़ी देर रखना ज़रूरी है ताकि ये अच्छे से थोड़ा सा ना आ, जूस जो है इसमें जो मिल्क हमने डाला है वो अच्छे से सोक कर ले केक जो है। और जो आ, ये चीज़ बॉल है, पोटैटो चीज़ बॉल, ये क्रेविंग जब हमारे घर में बच्चों को शुरू होती है तो तीन चार दिन रहती ही है।
कल भी बनाए और आज भी मैंने बनाए क्योंकि ये बहुत मज़े के बनते हैं, बहुत इजी हैं और बहुत ही मज़े की स्नैक है ये। और इसकी क्रेविंग एक दिन खाकर पूरी नहीं होती बच्चों को, तो फिर दो तीन दिन जो है ये मैं आ, बनाती ही हूँ। एज़ I said के केक जो है यहाँ पर तैयार है, लेकिन आ, मैं इसके ऊपर थोड़ी सी ये स्टोर बोर्ड डबल क्रीम जो है वो ही इसके ऊपर थोड़ी सी स्प्रेड कर दूँगी। और ये बहुत मज़े का केक है, कोई पार्टी है इस तरह से केक बनाकर आप सर्व कर सकते हैं। सुबह के नाश्ते के लिए, दोपहर के खाने के बाद खाने के लिए ये केक बहुत ही मज़े का है। बस यहीं तक है ये आज का भी व्लॉग। उम्मीद है आपको अच्छा लगा हो। थम्स अप बटन ज़रूर प्रेस करें और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।